नमस्कर दोस्तों, Food Divine में आप सभी का स्वागत है, आसा करते हूँ आप सब अच्छे होंगी फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ बिलकुल बिना मसाले के टेस्टी आलू गोबी की रेसिपी सेयर करूँगी एक बार आप मेरे तरीके से रेसिपी को बना के जरूर देखेगा, उम्मीद है पसंद आएंगे तो चलिए सुरू करते रेसिपी और आज के लाइक का गुल रगते थाउजन आज के रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटे साइज के फूल गोबी गोबी को हम इस तरीके से छोटे छोटे टुकरो में काट लेंगे और लिया है मैंने यहाँ पे 3-4 मेडियम साइज के आलू और आलू को भी हम इस तरीके से छोटे छोटे टुकरो में काट लेंगे आलो गोबी अब अपने जुरत के सबसे कम्या जादा कर लीजेगा सबसे पहले पैन में हम डालेंगे 1 फोर्ट कप तेल और तेल को पहले गरम कर लेंगे तेल जैसे गरम हो जाए गैस का फ्लेम बिलकुल लोपे करेंगे और डालेंगे 1 चम्मज कलोंजी साथी हम डालेंगे 4-5 हरी मिल्ट तीखा कम जादा आप कर लीजेगा और साथी डालेंगे आदा जम्मल हिंग पहले हम फ्राई कर लेंगे कलोंजी जैसे हमारा फ्राई हो जाए हम पहले आलू डालेंगे आलू को 2-3 मिनिट मेडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे पहले तो गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और पहले हम 2-3 मिनिट आलू को फ्राइ कर लेंगे बहुत जादा कलर चेंज नहीं करेंगे फ्रिंट एक बड़ आप इस तरीके से आलू को भी बना के जरूर देखेगा बहुत ही जादा आपको टेस्टी लगेगा बिल्कुल बिना मसाले के आज हम सबजी को बना के तियार करेंगे 2-3 मिनिट आलू को फ्राइ कर लिया है अब हम डाल देंगे फूल गोवी साथी डालेंगे आदा कब मटर गैस का फ्लेम हम मेडियम करेंगे और 3-4 मिनिट आलू गोवी को बीज-बीज में चलाते हुए फ्राइ करेंगे जब तक आलू गोवी का कलर अच्चे से चेंजना हो जाए रोटी पराटे पूरी किसी के साथ भी आप इस सब्जी को खा सकते हुए बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है तीन से चार मिनिट मैंने गोवी मटर डालने के बाद फ्राइ कर लिया है गोवी का कलर बहुत ही अच्चे से चेंज हो गया है अब हम डालेंगे आदा चम्माज ब्लैक पेपर पावडर ताथी हम डालेंगे नमक स्वादा नुसार एक बर अष्चे से mix कर लेंगे और डालेंगे हम यहाँ पर गरम पानी थंडा पानी नहीं डालेंगे और मैं यहाँ पर हल्दी नहीं डाल लियो अगर आपको color के लिए डालना है तो आप 2-3 पित हल्दी यहाँ पर डाल सकते हो गरम पानी हम डाल देंगे करीब एक काफ बिना मसाले के ये सबजी बहुत जादा आपको टेस्ट लगेगा तो देखिए मैंने यहाँ पे हल्दी नहीं डाला है लेकिन अगर आपको कलर के लिए डालना है तो आप डाल सकते हो पानी डालने के बाद अच्छे से मेक्स कर दिया है गैस का फ्ले मीडियम करके ढग देंगे 7-8 मिनिट के लिए जब तक आलू गोभी अच्छे से सौप्ट ना हो जाए 6-7 मिनिट हो गए और आलू गोभी अच्छे से हमारा सौप्ट हो गया है एक कटोड़ी में हम थोड़े से आलू और गोभी को निकाल लेंगे और एक चम्मच से हम थोड़ा सा मैस कर लेंगे इससे जो हमारा ग्रेवी है थोड़ा सा गारी बनके तैयार होगा तो बस इतना सा आलू गोभी को हम मैस कर लेंगे तो डाल देंगे हम मैस की हुए आलू और गोबी डालेंगे हम आदा चम्मच गरम मसाला साथे डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया एक चम्मच देशी घी अच्छे से हम एक बार मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम गैस का फ्लीम मीडियम करेंगे और ढग देंगे सिर्फ दो मिनिट के लिए दो मिनिट बाद हम गैस का फ्लीम बन कर देंगे हमारे तयारे बहुती टेस्टी आलू गोबी की सबजी जब तक आप एक बार बना के इस तरीके से नहीं खाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा कितना टेस्टी बन के तयार हुआ है अब हम सर्फ कर लेंगे एक प्लेट में तो फिर आज की रेसिपी एक बार बनाएं खाएंगे फिर मुझे बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा रेसिपी बनाने के बाद अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ रेसिपी को जादा से जादा से शेयर भी कीजिएगा तो नए रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक लिए नमस्कार